आज देखते हैं मोबाईल की तरख कैसे बढ़े लेबटॉप की रफ्तार। हालही में जब विदेश व्यापार महाने देशाले ने लेबटॉप, परसनल कम्प्यूटर, टेबलेट और ऐसी अन्य उत्पादों के आयात को मुश्किल बनाने के लिए एक नौवंबर 2023 से लाइसेंस लेना अनिवार कर दिया, उन्होंने बताया कि देश की सुरक्षा के लिए हमारे पास भरोसे मन सिस्टम और हार्डवेर रहना चाहिए, साथ ही घरेलूत पादन बढ़ा कर आयात निर्भरता कम करने की वज़ा भी बताई गई वारे जिव मंत्राले के आंकड़े बताते हैं कि वितिये वर्ष 2022-23 के दोरान भारत में कुल 878 करोड डॉलर के कम्प्यूटर आयात हुए जिन में से बड़ा हिस्सा यानि 533 करोड डॉलर तो सिर्फ लैप्टॉप और टेबलेट पर ही गया है उसमें से भी 410 करोड डॉलर का आयात सिर्फ चीन से हुआ है मतलब कुल आयात का 3-4 से ज्यादा हिस्सा चीन से आया है शायद यही सबसे बड़ी वज़ा है कि भारत सरकार इस आयात पर लगाम लगाना चाहती है कैसे लगाई मुबाइल वर टीवी में उची छलांग सरकार ने मुबाइल वर टीवी के विशे में 2015 में निस्त स्वार्थों को दर किनार कर सहसिक निर्णा लिया था उसके बाद भारत में इन दोनों के उत्पादन वर निर्यात में जोड़दार उच्छा लाया तब इनका निर्यात 9 के बराबर था जबकि 2022-23 में 1000 करोड डॉलर से ज़्यादा के मुबाइल निर्यात हुए हैं जहां 2014 में किवल 2 मुबाइल प्रांट थे आज मुबाइल या उसके पुर्जे बनाने वाले कारखाने 260 से भी अधिक हो गये हैं पिछले वित्वर्ष में भारत में कुल 2,75,000 करोड रुपए कीमत के करीव 31 करोड मुबाइल फोन बनाए गये हैं यह चमतकार सरकार के समझदारी से भरे साहसिक निर्ड़े से संभव हुआ है यह मेक इन इंडिया कारिकरम के लिए बहुत ही अच्छा होगा क्योंकि इसी सेग्मेंट में डेस्क्टॉप, लेप्टॉप, आदी हिस्सेदारी महाच 35 फीस दी है जबकि स्मार्टफोन और टीवी में यह 100 फीस दी है टीवी उत्पादन के मामले में भी अभी हाल में ही कुछ ऐसा ही है अब देश में बिखने वाले 100 प्रतिशर टीवी भारत में ही बन रहे हैं इन दोनों मामलों में एक खास चीज और है जो अब लेप्टॉप और टेबलेट जैसी चीजों के कारुबार में भी दिख सकती है जहां सरकार पुरी तरह तयार लेप्टॉप और टेबलेट के आयात को रोकने या मुश्किल बनाने की मुद्रा में है वहीं इन्हें बनाने के लिए जरूरी कलपुर्जों के आयात पर ऐसी सक्ती नहीं दिखती है साफ है कि अगर कमपनियां तयार समान लाने के बजाए विदेश से उनके हिस्से लाएं और यहां जोड़कर बेचें तो दोनों के लिए फाइदे का सौधा हो सकता है जिन कमपनियों की भारत में फैक्टरी है उन्हें फाइदा हो सकता है करीब करीब सभी लोग मानते हैं कि इससे भारत में कम्प्यूटर उद्योग को बढ़ावा मिलेगा और उन भुकताओं को भी फाइदा होगा लेकिन अभी इस वक्त इस फैसले ने सबकों मुश्किल में डाल दिया है इसकी वज़ा यही है कि हर तिमाही विकने वाले 20 लाख लैब्टॉप या टेबलेट में से 15 लाख आयाती थें इसकी वज़ा से बाजार में अचानक लैब्टॉप टेबलेट और आल इन वन कम्प्यूटर के कीमत बहुत बढ़ सकती है एपल, डेल, एचपी और सैमसंग जैसी कमपनियों को करारा जटका लग सकता है क्योंकि वह ज़्यादा तर लैब्टॉप और टेबलेट आयात करके भारत में बेचती रही है अचानक देश में बनाकर यह मांग पूरा करना बहुत ही कठिन है ऐसे में सरकार को इनको कुछ महलत जरूर देनी चाहिए सरकार को आप उड़ती और मांग पर ध्यान देना होगा खास कर इसलिए भी कि तेवारी मौसम शुरू हो रहा है फैसिबल सीजन में सभी चीजों की मांग बढ़ती है ध्यान रहे कि सरकार के इस कदम से हमारे तेजी से बढ़ते वे कंप्यूटर उद्योग और नौ जवानों को परिशानी का सामना न करना पड़े और मांग बढ़े पर दाम न बढ़े नेशन बिल्डिंग प्रोड़क्स चैनल को यदि आप राज निर्माड है तो उप्युक पाएं तो लाइक और सब्सक्राइब करें